हर हर महादे उत्तर प्रदेश के लोगप्रिय मुख्यमंत्री सिमान योगी आधित्यनाज जी मन्च पर उपस्तित सभी महानुभाव काशी सांसत सांस्कृतिक महुशव के सभी प्रतिभागी साथियों और रुद्राग सेंटर में उपस्तित मेरे प्यारे काशी वाच्यों बाबा के आशिरवाद से काश्ची का सम्मान आज नीत नई नई उचाईयों को छू रहा है जी ट्वेंटी समिट के जरिये भारत ने पूरी दुनिया में अपना जंडा गाड़ा है लेकिन उसमें काशी की चर्चा विशेश है काशी की सेवा, काशी का स्वाद, काशी की संस्कृती और काशी का संगीत जी ट्वेंटी के लिए जो जो महमान काशी आया वो इसे अपनी यादों में समेटते हुए साथ लेकर के गया है मैं मानता हुँ कि जी ट्वेंटी की अध्भूत सफलता महादेव के आशिरवाद से ही संभव हुई है साथियों बाबा की कृपा से काशी अब पिकास के ऐसे आयाम गड़ रही है जो अभूत पुर्वा है आपको भी लगता है ना आप बोलेंगे तो पता चलेगा मैं जो कह रहा हूँ आपको सत लग रहा है आप बदलाब देख रहे हैं काशी चमक रही है दुनिया में काशी का नाम बढ़ता चले जा रहा है साथियों आज ही मैंने पनारस के लिए अंतर राष्टिय क्रिकेट स्टेडियम का सिलान नयास किया है और अभी अभी मुझे गुपी के सोला अटल आवाचिय विद्यालेयों के लोकारपन का आउसर भी मिला है मैं इन सभी उपलब्दियों के लिए काशी वाचियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं उत्तर प्रदेश के लोगों को बढ़ाई देता हूं मेरे स्रमिक परिवारों को बढ़ाई देता हूं मेरे परिवार जनो 2014 में जब मैं यहां आया था तो मैंने जिस काशी की कलपना की थी विकांस और विरासत का वो सपना अब धीरे धीरे साकार हो रहा दिल्ली में विस्तता के बीच भी मैं काशी सांसर्थ सांस्कृतिक महुत्सों के जो आपका कारिका में चला और मैंने तो देखा होत व्यापक रूप से लोगों ने हिस्सा लिया तो मैं कभी रात को देर से पहुंचता था तो भी दो पाट दस मिन डिकाल के वीडियो देख लेता था क्या चल रहा है और मैंने देखा बड़ी प्रभावित करने वाली आपकी प्रस्तूतिया थी अद्भूत संगीत अद्भूत प्रस्तूति मुझे गर्व है कि इस सांस्यद सांस्कृतिक महोस्व के जरिये मुझे इस खेत्र की धर्ति की इतनी सारी प्रतिभावों से सीधा जुड़ने का अवसर मिल गया और अभी तो इस आयोजन का ये पहला साल रहा है लेकिन फिर भी इसमें करीब चालीस हजार लोगों ने कलाकारों ने हिस्सा लिया और लाखों दर्शक प्रत्यक्ष रुप में इसका आनन्द लेने के लिए मुझे विश्वात है पनारस के लोगों के प्रयाद से आने वाले वर्षों में ये सांस्कृतिक महोस्व अपने आप में काशी की एक अलग पहचान बनने वाला है इसका सामर्थ इतना बढ़ने वाला है हर कोई लिखेगा कि मैं उस परधा में मैंने हिस्सा लिया था मैंने उस परधा में इनाम पाया था और दुनिया भी पूछे कि अच्छा उसमें आप नंबर लाये थे तो दहा जाएए आपके इंटर्यू की ज़रोत नहीं है यह होने वाला है यह देश दुनिया के परियटकों के लिए यह हमारा काशी आकरशन का एक नया केंद्र भी बनेगा यह मान के चली है मेरे परिवार जनों काशी और संस्कृति एकी चीज के एकी उर्जा के दो नाम है आप उनको अलग करी नहीं सकते और काशी को तो देश की संस्कृतिक राजदानी होने का गवरव प्राप्त है और काशी की तो गली-गली में गीत गुंजते हैं और यह स्वाभाविक भी है क्योंकि यह नटराज की अपनी नगरी है और सारी नुत्यकलाएं नटराज के तांडव से ही प्रकट हुई है सारे स्वार महादेव के डमरू से उत्पन्न हुए सारी विधाओं ने बाबा के विचारों से जन्म लिया है इनी कलाओं और विधाओं को फरत मुनी जैसे आदी आचारियों ने व्यवस्तित और विक्सित किया और काशी मतलब साथ वार नवत्योहार ये साथ वार और नवत्योहार वाली मेरी काशी में कोई व्यूत्सव इत संगीत के बिनापूरा हो ही नहीं सकता चाहे घर की बैठकी हो या बजडे पर बुड़वा मंगल भरत मिलाप हो या नाग नथया संकट मोचन का संगीत समारो हो या देव दिपाली पर यहां सब कूट सूरों में समाया हुआ है ताथियों काशी में सात्रिय संगीत की जितनी गवरोशाली परंपरा है उतने ही अधूत यहां के लोकगीत भी है यहां तबला भी है यहां शहनाई और सितार भी है यहां सारंगी के सूर भी है और यहां बीना का बादन भी है ख्याल ठुमरी दादरा चेती और कजरी जैसी कितनी ही विधाओं को बनारस ने सद्यों से सहच कर रखा है पीडी दर पीडी परिवारों ने गुरु सिश्य परंपराओं ने भारत के इस मधूर आत्मा को जीवित बनाए रखा बनारस का तेलिया घराना पियरी घराना रामापुरा कबीर चौरा महले के संगीत अग्या ये विरासत अपने आप पे कितनी सम्रुद्ध रही है बनारस के ऐसे कितने ही कलाकार हैं जिनोंने पूरे विश्व में अपनी चाप छोड़ी है मैं सबके नाम लेना शुरू करूँगा तो शायब कितने दिन निकल जाएं कितने ही विश्व प्रसिद नाम यहां अभी हमारे सामने उपस्तित है मेरा सवभाग है कि मुझे बनारस के ऐसे कई सांस्कृतिक आचारियों से मिलने का उनके साथ समय बिताने का सवभाग मिला है ताथियों आज यहां काशी सांसद खेल प्रतियोगीता के पोर्टल को भी लॉंच किया गया है सांसद खेल प्रतियोगीता हो सांसद सांस्कृतिक महोच्षव हो काशी में नई परंपराओं की ये तो शुरुवात है अब यहां काशी सांसर ज्यान प्रतियोगीता का भी आयोजन किया जाएगा कोशिश यही है कि काशी के इतिहास यहां के सम्रिद्विरासत यहां के त्योहार यहां के खान पान के प्रति जागरिकता और बढ़े सांसर ज्यान प्रतियोगीता भी पनारस के शहरी और ग्रामिन इलाकों में अलग अलग स्तर पर आयोजित की जाएगी साथियों काशी के बारे में सबसे ज़्यादा काशी के ही लोग जानते हैं और यहां का हर व्यक्ति हर परिवार वो सच्चे अर्थ में काशी का ब्रांड एम्बिसेडर है लेकिन साथ ही ये भी जरूरी है कि सभी लोग काशी के बारे में अपनी जानकारी को अच्छी तरह बता पाएं और इसलिए शायद देश में पहली बार मेरे मन में की इच्छा है यहां शुरू करूँ अब सब का साथ मिलेगा आपको पता तो है नहीं में क्या कहने वाला हूँ फिर भी हां कह दिया देखे कोई भी टूरिस प्लेस होता है यात्रा धाम होता है तो आज के यूग में उत्तम से उत्तम गाईड बहुत आवश्यक होते हैं और गाईड प्रतिभावान हो जानकारियों के सबंद में परफेक्ट हो गोलमोल नहीं यह दुसरा बोलेगा डाईश्यसाल पुराना यह तो दोसो चालीस बोलेगा मतलब दोसो चालीस यह ताकत काशी में होनी चाहिए और आज कल टूरिश्ट गाइड यह बहुत बढ़ा रोजगार बन रहा है कि जो टूरिस्ट आता है वो सब चीज़ यह समझना चाहता है और तुरिस्ट को गाइड को पैसे भी देना चाहता है और इसलिए बेरी एक इच्छा है और मैं कोशिश कर रहा हूं सुरू करेंगे अब यहां काशी सांसर्थ टुरिस्ट गाइड उसकी कॉंपटिशन भी आज़ित की जाएगी आप गाइड बन करके आईए लोगों को समझाईए एक एक जगा का विशे में और इनाम पाईए उसके कारान लोगों को पता चलेगा कि इस शहर में गाइड का एक कल्चर बन रहा है और मुझे एक काम इसलिए करना है कि मैं चाहता हूँ मेरी काशी का दुनिया में डंका भजना चाहिए और मैं चाहता हूँ कि पूरी दुनिया में अगर कोई कहीं गाइड की बात करे तो काशी के गाइड का नाम सबसे सम्मान से लिया जाए मैं सभी काशी वाद्चिवाद अपील करना चाहूंगा कि आप अभी से पहरी करिए और बढ़ चरकर के उसमें हिस्सा ले मेरे परिवार जनों हमारा बनारस सद्यों से शिक्षा का भी एक बड़ा केंद्र रहा है बनारस की शेक्ष निक सब़ता का सबसे बड़ा अधार है इसका सर्वसमावेशी स्वभाव देश और दुनिया के कौने कौने से आकर लोग यहां पढ़ाई करते हैं आज भी दुनिया के कितने ही देशों से लोग यहां संस्क्रिट सिखने आते हैं ग्यान लेने आते हैं आज हमने इसी भावना को केंदर में रख कर यहां से अटल आवाचिय विद्यालयों का सुभारम किया है आज जिन अटल आवाचिय विद्यालयों का लोकार्पन हुआ है उन पर करीब कि यहारा सो क्रोड रुपे खर्च किये गए हैं और यह स्कूल इतने भव्य स्कूल हमारे स्रमीक हमारी हम्मद्दूरी करने वाले जो लोग है और समाज के जो सबसे कमजोर वर्ग हैं उनके बेटे बेटियों के लिए किया गया काम है और इसे उनको अच्छी सिख्षा मिलेंगे समस्कार मिलेंगे आदुनिक्तम सिख्षा मिलेंगे जिन लोगों की कोरोना में दुखत मुर्त्य हो गई उनके बच्चों को भी इन आवासी विद्यालों में निश्वल्क पढ़ाये जाएगा मुझे बताया गया है कि इन स्कूलों में कोर्स के साथ साथ संगीत, कला, क्राप, कंप्यूटर और स्पॉर्ट्स के लिए भी शिक्षग होंगे याने गरीब के बच्चे भी अब अच्छी से अच्छी पढ़ाय का सरवांगिन सिख्षा का सपना पूरा कर पाएंगे और केंद्र सरकार के ओरते हमने इसी तरह जनजातिय समाच के बच्चों के लिए एक लब्या आवासीय स्कूल बनाए है नई राष्ट्रिय शिख्षा निति के जरिये हमने शिख्षा व्यवस्ता की पुरानी सोच को भी बदला है अब हमारे स्कूल्स आधुनिक बन रहे हैं क्लासे स्मार्ट हो रही है भारत सरकार ने देश के हजारों स्कूलों को आधुनिक बनाने के लिए पीम स्री अभ्यान भी शुरू किया है इस अभ्यान के तहट देश के हजारों स्कूलों को मोडन टेक्लोलोजी से लेश किया जा रहा है तात्यों काशी में सांसत के तोर पर जो भी नए कारकम शुरू हुए हो रहे हैं उन सभी में मुझे आपका भरपूर सहयोग मिल रहा है ये जो अट्रल आवास ये विद्याले हैं न ये जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स होते हैं जो कभी ये गाउं दुसरे गाउं ऐसे काम करते हैं बच्चों की पढ़ाई छूट जाती हैं और उसके लिए एक बजेट रखा जाता है उसमें से उनके बच्चों की चिंता करने का विज़र आप देखिए कि तत्कानीन राजनीति गलाब लेने का जिनका इरादा नहीं होता है स्वार्थभाव नहीं होता है वो कैसे काम करते हैं और जिनके दीद दिमाग में सिर्फ चुनाव ही भरा रहता है कैसे भी करके वोट बटोनने की खेल खेलने की आदत रहती है वो ऐसे पैसों के कैसा बरबात करते हैं आप हिंदुस्तान में जानकारी लेंगे तो पता चलेगा ये पैसे सभी राज्यों के पास है और भरत सरकार ने पूरी की पूरी उनको छुट देके रखी है लेकिन जादा तर राज्य वोट मिलने वाले कामों के लिए उन पैसों को खपा रहे हैं जबकि योगी जी ने और मेरी बात तो बहुत पहले हुई थी लेकिन मोना इने मन में रखा और आज और ये बच्चे इतने तयार होंगे न उस परिवार को फिर मद्धूरी करने की नौबत ही नहीं रहे लिए अभी मैं ये अटल आवाश्य विद्धा लेके कुछ बच्च अगर भी कभी देखा नहीं था लेकिन इतने कम समय में जो आत्मविश्वात मैंने उनका देखा बहुंके सभी टीचर्स को भी बदाई देता हूं कि जिस आत्मविश्वात चोंबाते कर रहे थे और प्रधान मंत्री को जिस प्रकार थे वो भ्रील कर रहे थे ऐसे सवाल पूछ रहे थे अब मैं भी तो कोई सेले बस पढ़के आया नहीं था मुझे दिख रहा था गिन बच्चों में स्पार्क है सामर्थ है और मैं पक्का मानता हूं दोस्तों दस साल के भीतर भीतर देखना इस बच्च इस स्कुलों मैं से उत्तर प्रदेश की काशी की आन बान शान निखरने वाली है मेरे प्यारे कासी वात्यों मुझे पर आपके आसिरवाद ऐसे ही बनाये रखिये इसी भावना के साथ आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद हर हर महादेश